इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि what is OSI model. मैं डिस्कस करूंगा कि एग्जैक्टली OSI Model है क्या, हम लोग OSI Model को क्यों लेके आए थे और क्या होता है OSI Model. मैं लेयर के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा, ये नहीं बताऊंगा कि कौन से लेयर पे क्या काम होती है। ये चीज़ें मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। ccna 200301 के प्लेलिस्ट में आपको OSI Model का वीडियो मिल जाएगा जिसमें मैं डिटेल्स में डिस्कस किया हूँ, राइट। अभी मैं सिर्फ डिस्कस करूंगा कि इंटरव्यू में जब जाते हैं पूछता है कि what is OSI Model, तो हम लोग क्या गलती कर देते हैं कि लेयर को एक्सप्लेन करना शुरू कर देते हैं, बोलने लगते हैं कि it has 7 layer, at application layer this thing happen, at presentation layer this thing happen, right. कौन से लेयर पे क्या काम होती है इसको हम लोग एक्सप्लेन करना शुरू कर देते हैं। नहीं, ये गलत है। एग्जैक्ट आपको उसको प्रॉपर आंसर देना होगा कि what is OSI Model. तो उसको डिस्कस करते हैं कि क्या होती है OSI Model और क्यों हम लोग OSI Model को लेके आए थे। OSI Model, OSI stand for Open System Interconnection. Open System Interconnection क्यों लेके आया गया था? OSI Model is developed to, to make communication possible, to make communication possible between, between different vendor devices, right? Different vendor के डिवाइसेस के बीच में कम्युनिकेशन करवाने के लिए OSI Model को डेवलप किया गया था। देखो क्या हुई थी, अगर मैं बात करूं 1970 के टाइम का, राइट, 60-70 के टाइम का, उस टाइम में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी कि how computer will communicate, computer बात कैसे करेगा। जैसे एक ऑफिस के अंदर में 10 कंप्यूटर है, 10 लोग बैठ के काम कर रहे हैं। जैसे हम लोग ऑफिस में बैठ के बात कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, वैसे हमारे लिए चैलेंजेस क्या थी कि कंप्यूटर किस तरीके से एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करेगा। तो जितने भी वेंडर है जो क्या करती है, डिवाइस बनाती है, कंप्यूटर बनाती है, वो सब क्या करने लगा, अपना काम करना शुरू किया इसके ऊपर कि किस तरीके से दो कंप्यूटर के बीच में कम्युनिकेट करवाया जाए, राइट। तो जैसे सपोज करो कि एक एचपी का कंप्यूटर, एचपी ने अपना क्या किया, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इस तरीके से बनाना शुरू कर दिया जिससे दो कंप्यूटर एचपी का क्या करे, कम्युनिकेट करे, राइट। और एचपी ने क्या किया, कम्युनिकेट करवा भी लिया। दोनों डिवाइस के बीच में, दोनों एचपी के डिवाइस के बीच में क्या हो रही थी, कम्युनिकेशन हो रही थी। उसी तरीके से डेल भी, डेल भी अपना दो लैपटॉप के बीच में क्या किया, कम्युनिकेशन स्टार्ट करवा लिया, राइट। कम्युनिकेशन दोनों के बीच में होने लगी। बट जो डेल का प्रोसेस था, जो डेल का मेथड था, जो डेल का मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन था, वो क्या था, डिफरेंट था, और एचपी का क्या था, डिफरेंट था। तो चैलेंजेस ये आ गई कि एचपी के डिवाइस डेल के डिवाइस के साथ कम्युनिकेट कभी नहीं कर पा रही थी, राइट। वैसे ही एप्पल की डिवाइस आईबीएम के डिवाइस के साथ कम्युनिकेट नहीं कर पा रही थी, राइट। मतलब डिफरेंट वेंडर के डिवाइस के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी। तो OSI Model को डेवलप किया गया। क्या किया गया? OSI Model ने क्या किया, एक कॉमन मेथड बनाया, एक कॉमन मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन बनाया और उसको क्या किया गया, सारे वेंडर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। और क्या बोला गया कि अगर तुमको इंटरनेट से कनेक्ट होना है तो तुम, तुम जो अपना हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर बनाओगे वो इस OSI Model के अकॉर्डिंग बनाओगे, अदरवाइज तुम इंटरनेट से कभी भी कनेक्ट नहीं हो सकते हो, राइट। समझे मैं क्या बोल रहा हूं आपको? मैं बोल रहा हूं कि डिफरेंट डिफरेंट वेंडर के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी पहले, तो OSI Model को डेवलप किया गया इसी डिफरेंट वेंडर के बीच में कम्युनिकेशन करवाने के लिए, राइट। OSI Model ने क्या किया, सात, <clears throat> तो आप पहले तो ये समझो कि आप OSI Model है क्या, क्या बोलोगे आप? So OSI model is a process, right. OSI model क्या है, एक प्रोसेस है और इस प्रोसेस को क्या किया गया है, सात पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। इस प्रोसेस को सात पार्ट में डिवाइड किया गया। क्यों किया गया है सात पार्ट में डिवाइड? किसी भी चीज को हम लोग डिवाइड करते हैं सिर्फ एक ही रीजन से, उसको इजी बनाने के लिए। अगर मैं आपको इतनी मोटी बुक दे दूं, उसमें यूनिट वाइज ना रहे तो आपको पढ़ने में कितनी डिफिकल्ट हो जाएगी, राइट। तो इसीलिए हम लोग उसमें यूनिट वाइज बनाते हैं, चैप्टर वाइज बनाते हैं, ताकि पढ़ने वाले के लिए क्या हो, आसान हो, इजी हो। उसी तरीके से इस टास्क को क्या किया गया, सात पार्ट में डिवाइड किया गया। इस प्रोसेस को क्या किया गया, सात पार्ट में डिवाइड किया गया। कौन से प्रोसेस को? Process to make communication possible between different vendor devices, right. Different vendor device के बीच में कम्युनिकेशन किस तरीके से होगा, इस प्रोसेस को सात पार्ट में डिवाइड किया गया। ओके, डिवाइड क्यों किया गया? To make easy, to make you understand, right. अगर कोई नया बंदा आता है नेटवर्किंग में तो उसको समझाना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता, हमारे लिए ट्रबल शूटिंग करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता, इसीलिए हमने उसको सात पार्ट में क्या किया, डिवाइड किया। डिवाइड करने के बाद इसको सात, सात पार्ट में डिवाइड किया। सातों पार्ट पे क्या हो रही थी, एक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म हो रही थी, राइट। और OSI Model ने क्या किया, दो कंप्यूटर के बीच में कम्युनिकेशन करवाया। किसको यूज करके? OSI Model का। OSI Model का जो सात लेयर था, application layer, presentation, session, transport, network, data link और फिजिकल लेयर, ये सात लेयर को यूज करके क्या किया गया, कम्युनिकेशन करवाया दो डिवाइस के बीच में, राइट। और यही जो जिस तरीके से ये प्रोसेस को यूज करके दो डिवाइस के बीच में कम्युनिकेशन करवाया, उसको क्या किया गया, एक ब्लूप्रिंट निकाला गया, राइट। जैसे हमने कुछ किसी चीज की प्लानिंग करते हैं, राइट, कि हमने एक कंपनी खोलेंगे, इसमें ऐसे एम्प्लॉय को रखेंगे और ऐसे ऐसे काम करेंगे। हम लोग क्या करते हैं, उसका एक ब्लूप्रिंट बनाते हैं प्रॉपर कि इस तरीके से हम लोग काम को क्या करेंगे, इनिशिएट करेंगे। उसी तरीके से जब OSI Model को डेवलप किया गया, एक ब्लूप्रिंट बनाया गया, इसके अंदर में ये सात पार्ट में टास्क को परफॉर्म किया। अब इस ब्लूप्रिंट को क्या किया, सारे वेंडर कंपनी को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया और क्या बोला गया कि अगर तुम इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहते हो तो तुमको हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इस OSI Model के अकॉर्डिंग क्या करना होगा, डिजाइन करना होगा, अदरवाइज तुम इंटरनेट के साथ कनेक्ट नहीं हो सकते हो, राइट। तो सारे वेंडर क्या किए, इस तरीके से अपना OSI Model का जो प्रोसेस था उसको उस प्रोसेस को यूज करके अपना हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर बनाना शुरू किया। और उसके बाद सारे डिवाइस के बीच में आप देख रहे हो किस तरीके से कम्युनिकेशन हो रही है। अगर अभी मेरे पास डेल की लैपटॉप है, किसी के पास एचपी की लैपटॉप है, आराम से कनेक्ट करके क्या हो जाती है, कम्युनिकेशन हो जाती है। तो सिर्फ और सिर्फ इसी रीजन से, क्योंकि OSI Model ने क्या बोला है, एचपी को भी क्या बोला है कि तुम ये प्रोसेस यूज करोगे, और डेल को भी क्या बोला है कि तुम ये प्रोसेस यूज करोगे। तो दोनों जो डिवाइस है वो भले ही डिफरेंट डिफरेंट वेंडर की है, बट वो जो प्रोसेस को यूज कर रहा है, उसकी जो मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन है वो क्या है, सेम है। क्यों? क्योंकि OSI Model ने उसको क्या किया है, प्रोवाइड करवाया है। तो अगर अब आपसे कोई इंटरव्यू में पूछे कि what is OSI Model, तो OSI Model is a process which is used to make communication possible between different vendor devices, right. OSI model is a process. इस प्रोसेस को क्या किया गया, सात पार्ट में डिवाइड किया गया है। Application layer, presentation layer, session layer, transport layer, data link layer और physical layer, network layer, data link layer और फिजिकल लेयर। और जो ऊपर के तीन लेयर है उसको हम लोग बोलते हैं upper layer, application layer. Application layer पे क्या काम होती है, application layer provides user interface. Presentation layer पे क्या होता है, प्रेजेंटेशन लेयर पे डेटा को प्रेजेंट किया जाता है और इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन आपकी इसी लेयर के ऊपर में होती है। After that session layer, session layer क्या करता है, keeps keeps different application data separate. Data को क्या करता है, अलग अलग एप्लीकेशन के डेटा को सेपरेट करके रखता है। बट ये जो अपर के तीन लेयर है, ये सॉफ्टवेयर डेवलपर का काम होता है, एक नेटवर्क इंजीनियर का। इस तीन लेयर के ऊपर में कोई काम नहीं होता है। आपका काम शुरू होता है ट्रांसपोर्ट लेयर से, राइट। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करता है, ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोवाइड रिलायबल और अनरिलायबल अनरिलायबल कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन आपकी रिलायबल होगी या अनरिलायबल होगी, ये कौन डिसाइड करता है, ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर पे डिसाइड होता है आपकी कम्युनिकेशन रिलायबल होगी या अनरिलायबल होगी। नेटवर्क लेयर क्या करता है, नेटवर्क लेयर आपको लॉजिकल एड्रेस प्रोवाइड करवाता है, लॉजिकल एड्रेस प्रोवाइड करवाता है। और डेटा लिंक लेयर आपको फिजिकल एड्रेस प्रोवाइड करवाता है, MAC address. Layer three network layer IP address provide करवाता है और data link layer MAC address. और फिजिकल लेयर पे क्या होती है, आपकी डेटा को बिट्स में कन्वर्ट किया जाता है, उसके बाद आपकी डेटा क्या होती है, नेटवर्क के ऊपर में फ्लो होती है। तो ये छोटा सा इंट्रो था OSI Model के बारे में। होप कि आपको क्लियर हुआ होगा कि what is OSI model and why we are using it, right. हम लोग यूज सिर्फ और सिर्फ इसलिए कर रहे हैं OSI Model का क्योंकि अभी अगर मैं बात करूं तो OSI Model भी यूज नहीं होता है, टीसीपी आईपी मॉडल यूज होता है, बट वो भी सेम ही है। जिस तरीके से OSI Model का लेयर काम करता है वैसे ही टीसीपी आईपी मॉडल का भी काम होता है।
तो बस ये था कि OSI Model को लाया गया था डिफरेंट वेंडर के बीच में कम्युनिकेशन करवाने के लिए। और OSI Model क्या है, एक प्रोसेस है जो कि बताता है कि किस तरीके से दो एप्लीकेशन के बीच में, दो कंप्यूटर के बीच में किस तरीके से कम्युनिकेशन होगी। दैट्स इट, राइट। तो होप कि आप इंटरव्यू में आप कभी भी इसका आंसर दे सकते हो। बिकॉज कल क्या हुआ था, कल मुझसे एक लोग पूछ रहे थे WHATSAPP पे कि मैंने इंटरव्यू में गया था, इंटरव्यू में मुझसे पूछा OSI Model, मैंने सारे लेयर को सही सही एक्सप्लेन भी करके आया, बट उसके बाद भी उसने मुझे बोला कि आप थोड़ी सी और मेहनत करो और उसके बाद आओ इंटरव्यू देने के लिए, राइट। तो इसीलिए वो आपसे पूछ रहा था कि what is OSI model, और आपने उसको लेयर को एक्सप्लेन किया, राइट। उसने आपसे ये तो नहीं पूछा था कि भाई ट्रांसपोर्ट लेयर के ऊपर में क्या होता है। तो मेक श्योर करिए कि ये छोटी छोटी चीज़ों पे आप ध्यान देंगे। अगर कोई भी ऐसा टॉपिक हो जिसमें आपको कंफ्यूजन हो कि ये है क्या, हम लोग यूज़ क्यों करते हैं, तो आप मुझे कमेंट करिए उस टॉपिक का नाम, उसके ऊपर में मैं वीडियो बनाऊंगा। कुछ लोग ने मुझे रिक्वेस्ट किया है राउटिंग के ऊपर में वीडियो बनाने के लिए, मैं श्योर बनाऊंगा स्टैटिक राउटिंग और डायनामिक राउटिंग क्या है। थैंक यू, आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाय बाय।